नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। चलिए शुरुआत करते हैं Bihar की खबरों की। Bihar सरकार एससी, एसटी और अति पिछड़ा के साथ सवर्ण तबके के भूमिहीनों को पांच डिसमिल जमीन देने की तैयारी कर रही है। बता दें कि वर्तमान व्यवस्था के तहत किसी भी वर्ग के गरीब भूमिहीनों को सरकारी जमीन दी जा सकती है। फिलहाल सरकार की ओर से प्रति परिवार पांच डिसमिल जमीन देने का प्रावधान सिर्फ एससी, एसटी और ओबीसी वर्ग के लोगों के लिए लागू किया गया है, लेकिन अब जल्द ही यह प्रावधान सभी वर्ग के भूमिहीनों के लिए लागू होगा। बता दें कि इससे जुड़े नियम में अंतिम रूप में संशोधन का प्रस्ताव कैबिनेट में पेश किया जाएगा और कैबिनेट की मुहर लगते ही ये नई व्यवस्था पूरे राज्य में लागू हो जाएगी। वहीं अग्निपथ योजना के विरोध में Bihar में हुए हिंसक विरोध प्रदर्शन के मद्देनजर आरजेडी नेता तेजस्वी यादव ने बीजेपी के नेताओं और कार्यालयों की सुरक्षा बढ़ाने के तौर तरीकों पर सवाल खड़ा किया है। नेता विपक्ष ने ट्वीट कर आरोप लगाया है कि उप मुख्यमंत्री रेणु देवी, सांसदों और विधायकों समेत बीजेपी के नेताओं को अपनी ही डबल इंजन सरकार पर भरोसा नहीं है, लेकिन वो केवल सत्ता के खातिर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ गठबंधन में बने हुए हैं। इनको वाई कैटेगरी की सुरक्षा प्रदान की गई है। साथ ही तेजस्वी ने आरोप लगाया है कि Bihar सरकार को विश्वास में लिए बिना ही बीजेपी कार्यालयों पर केंद्रीय अर्धसैनिक बलों की तैनाती की गई, जो संघीय ढांचे पर प्रहार जैसा है। वहीं Bihar के पूर्वी चंपारण में एक ट्रेन में भीषण आग लग गई, जिसकी वजह से ट्रेन में सवार यात्रियों में अफरा तफरी मच गई। इस दौरान रेल ड्राइवर ने अपनी सूझबूझ दिखाई और जल्द से ट्रेन से इंजन अलग कर दिया, जिसके कारण ट्रेन को ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। वहीं मौके पर पहुंची दमकल की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। कटिहार रेलवे पुलिस को हाटे बाजार एक्सप्रेस में हुई लूट के मामले में बड़ी सफलता हाथ लगी है। बता दें कि पुलिस ने लूटपाट को अंजाम देने वाले छह अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है और उनके पास से लगभग आधा किलो सोना, कुछ नेपाली करेंसी, 20 लाख रुपए और मोबाइल बरामद किया गया है। मामले की जानकारी देते हुए रेलवे अधिकारी ने बताया कि ये मामला नवगछिया रेल थाने में दर्ज किया गया था और कटिहार रेल पुलिस ने सोना लूटकांड को एक चुनौती के रूप में लिया। तो वहीं Lions Club of Bhagalpur feminine संस्थान की तरफ से मानसून मेले का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें विभिन्न समाज की महिला उद्यमी खुद से बनाए अपने उत्पादों का प्रदर्शन करेंगी, साथ ही साथ अपने उत्पादों की बिक्री भी करेंगी। बता दें कि ये मानसून फेस्ट भागलपुर की टेबरीवाल एसी भवन में चार से पाँच जुलाई को लगाया जाएगा। दो दिवसीय यह कार्यक्रम थीम बेस्ड है, जिसमें चार जुलाई को ब्लू ड्रेस और पाँच जुलाई को ग्रीन ड्रेस की थीम पर यह कार्यक्रम किया जाएगा। इस कार्यक्रम का उद्देश्य महिलाओं को आगे बढ़ाना और महिला सशक्तिकरण को मजबूत करना है। चलिए फिलहाल के लिए Bihar की खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।